Welcome students class eighth के आपकी इंग्लिश ग्रामर के बोर्ड में आने वाले मिक्स टॉपिक्स के क्वेश्चंस की इस वीडियो में स्वागत है। हमने उन सेलेक्टेड क्वेश्चंस को लिया है जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में आए हैं या फिर ऐसे क्वेश्चंस आपके बोर्ड में एग्जाम में आते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा, ये आपके आर्टिकल्स का क्वेश्चन है। Tsunami is a very large and powerful wave. अब यहां पर आपको चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं, ए, एन, डी और क्रॉस, यानी इनमें से कोई नहीं। अब स्टूडेंट उनकी मन मर्जी से यहां पर कोई सा भी ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं जिनको थोड़ा सा भी नॉलेज नहीं होता है। तो यहां पर हमें क्या लेना चाहिए, क्योंकि चैप्टर का नाम तो दे सुनामी है, दे सुनामी है, तो बच्चा सीधा यहां पर इस ऑप्शन पे चला जाएगा क्योंकि उसने पढ़ा हुआ है चैप्टर का नाम, चैप्टर में आपके टी एच ई आगे लिखा हुआ है दी सुनामी, तो बच्चा यहाँ पर इसका सिलेक्शन कर लेगा, इसको यहाँ सी फिल कर देगा, ओके, और यह उसका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। क्यों हो जाएगा मैं आपको समझा देता हूँ। क्योंकि उस बच्चे ने चैप्टर का नाम पढ़ा और वो वर्ड जैसे उसके सामने आया तो उसके दिमाग में एक ही चीज आया कि इसके पहले हमें टी एच ई लगाना है। चैप्टर का नाम पढ़ के गया है, क्वेश्चन भी चैप्टर में से ही आया है, वो आगे तक गया ही नहीं। अगर वो आगे चला जाता तो इस पूरे सेंटेंस को पढ़ता तो शायद उसका ये सेंटेंस गलत नहीं होता। क्यों? क्योंकि यहां पर लास्ट में लिखा हुआ है वेव, वेव यानी होता है एक लहर, समुद्र की उठने वाली लहर से यहां पर है। यानी अगर हम यहां पर ए एन तो आएगा नहीं, क्योंकि यहां पर कोई आपके ऑयल साउंड तो दिया हुआ नहीं है, यानी स्वर तो आ नहीं रहा है, तो ए लगा के आप यहां पर देखेंगे अगर a tsunami is a very large and powerful wave, यानी सुनामी एक लहर है जो कि बहुत ही लार्ज बड़ी होती है और पावरफुल यानी शक्तिशाली होती है। एक tsunami is a very, tsunami एक तो पूरे तूफान का नाम है, एक लहर का नाम है, तो यहाँ पर ए इसलिए आया क्योंकि ये एक लहर के बारे में बात कर रहा है, इसलिए यहाँ ए आएगा। यानी इसका ऑप्शन आपके अब जो होगा वो सी नहीं होगा, बल्कि यहाँ पर आपके ए होगा और ये सही है। आगे बढ़े, these stories are, are, are all the अंडमान, अंडमान एंड निकोबार, ठीक है। यानी कि ये जो कहानी है, ये कहानियां हैं, ये कहाँ से? अंडमान और निकोबार से संबंधित है। अब हमें ऑप्शन में यहाँ पर प्रेपोजिशन दिए हुए हैं, ऑन, अबाउट, फ्रॉम, ऑफ। अब कोई भी आएगा तो ये कहानियां हैं उसकी मर्जी से लिख देगा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के ऊपर। कहानियां हैं अबाउट के बारे में, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के बारे में, या फ्रॉम, ऑफ। अब चार ऑप्शन है, बच्चा कंफ्यूज हो जाएगा। ये भी लाइन आपके चैप्टर में से बीच में से ली गई है, जैसा हर बार बोर्ड में आपके बीच में से ली जाती है। अब कैसे पता लगाएगा, लगाएगा बच्चा कि इसका आंसर क्या एग्जैक्ट है, क्योंकि चैप्टर की अगर किसी चैप्टर में 500 लाइन है, 200 लाइन है, तो इतनी लाइन याद रखना तो संभव नहीं है। तो बात वही ग्रामर की आ जाएगी। दीज स्टोरीज हैं ऑल कहाँ से? अंडमान निकोबार द्वीप समूह से। क्यों? क्योंकि वहां से रिलेटेड है, से हैं, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह से हैं, जैसे गोवा से हैं। तो यहां पर फ्रॉम आएगा, यहां पर आएगा सी के बारे में नहीं, बल्कि कहां से हैं? फ्रॉम। अभी आपसे पूछे कोई भी परिचय देते हैं तो कहां से हैं? From, from Mumbai, from Delhi, तो फ्रॉम अंडमान एंड निकोबार, इसलिए फ्रॉम आएगा। He cuts the steps the hard ice. अब आपके यहां पर दिए हुए हैं चार option. He cuts the steps in, of, at, from. अब ये चार, ये भी आपके चैप्टर से ही लिया गया है द समिट विद इन से। और उसने क्या किया, स्टेप्स यानी कि जो सीढ़ियां बनाई, ये आइस है, ये आइस है, ठीक है, आइस है। अब इसमें उसने क्या किया, स्टेप्स बनाई, स्टेप्स यानी सीढ़ियां बनाई, काट के सीढ़ियां बनाई। ये बर्फ में रास्ता बनाया उसने, बर्फ में हार्ड आइस यानी कठोर बर्फ में उसने क्या बनाई, सीढ़ियां बनाई, कठोर बर्फ में, बर्फ की नहीं, बर्फ लाके बनाई नहीं, बर्फ में, ये पूरा बर्फ है ये, और इसमें इसने सीढ़ियां बनाई। तो यहाँ पर ऑटोमेटिक आप कहेगा इन, ये आपके चैप्टर से दिया हुआ है, इन आएगा यहाँ पर, यानी इसका जो आपके आंसर रहेगा वो रहेगा ए। थोड़ा सा अगर समझ लेंगे तो हमारा आंसर सही हो जाएगा। Chunilal at school with him, Chunilal वो बिपिन बाबू वाले चैप्टर से हैं, एट स्कूल विद हिम, उसके साथ स्कूल में रहा था। अब सबसे पहले तो ये पास्ट में चारों जो आपके वर्ब दी हुई है वो भी पास्ट की दी हुई है, लेकिन इनमें एग्जैक्ट वर्ब कौन सी आएगी अब मैं आपको बता दूं। अगर यहाँ पर मेन वर्ब दी होती ब्रैकेट में कुछ, जैसे यहाँ पर रीड दिया होता, रीड देता, स्टडी देता, तो फिर तो हमारे और टेंस बन सकता था, लेकिन जब सामने वर्ब दी हुई नहीं होती है तो फिर थोड़ा सा हमें ध्यान रखने की जरूरत है। ये वाक्य है उसके साथ स्कूल में पढ़ा था, यानी कि पास्ट का है और पास्ट के परफेक्ट का है, ये वाक्य पढ़ चुका था। तो अगर यहाँ रीड या स्टडी कुछ देता तो फिर हम हेड यहाँ पर काम में लेते और थर्ड काम में ले लेते फॉर्म, लेकिन यहाँ पर कोई वर्ब दी हुई नहीं है, इसलिए यहाँ पर आएगा हेड बीन। ये विषय ध्यान रखना और ये आपके चैप्टर में से लिया गया है, ये आंसर आएगा इसमें। Number five, which is not related to forest, जंगल से कौन सी वस्तु रिलेटेड नहीं है? तो मुझे लगता है ये तो सभी स्टूडेंट्स को आ जाएगा। जंगल में एनिमल्स भी होते हैं, जंगल में ट्रीज भी होते हैं। अब जंगल में कंप्यूटर कहाँ से आ गया, और जंगल में बर्ड्स भी होते हैं, यानी इसका आंसर क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा आपके आंसर, ये सी आ जाएगा। नंबर सिक्स देखते हैं, which of the following underlined letter has a different sound, यानी इनमें से जो अंडरलाइन किए हुए अक्षर हैं उनकी किसकी ध्वनि अलग है। बोल के देखते हैं, फूड, बुक, हुक, लुक। अब आप अपने आप देख लीजिए, इसको तो हम क्या लिखेंगे, फूड, यानी इसमें तो बड़े ऊ की मात्रा लगाएंगे। ये लिख कर देख लेते हैं, बुक, इसमें देखिए अपने आप बुक, छोटे ऊ की मात्रा लगाए। इसमें इसमें हमारे हुक, एच डबल ओ, यानी इसको बोलेंगे हुक, हुक बोलेंगे, हुक, हुक नहीं बोलेंगे, और इसको लुक नहीं बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे, लुक, क्या बोलेंगे, लुक। अब तीनों में देखिए आप छोटे ऊ की मात्रा आ रही है, यानी कि इस, इनकी आवाज अलग है और इस फूड की आवाज अलग है। तो ये पूछ रहा है which of the following underline letter है the different sound, यानी एक, तो इन तीनों की तो एक हो गई, इसकी अलग हो गई, तो इसका आंसर क्या आएगा, ए, यानी फूड। तो ऐसे ही हमारे क्या होगा, ये जो आपके बोर्ड एग्जाम होता है इसमें आजकल आपके सारे जो भी ग्रामर के क्वेश्चन आंसर हैं आपके चैप्टर्स में से निकाल कर वो दे देता है, और ऐसे ही पूरे आपके बोर्ड पेपर में क्वेश्चंस आते हैं। तो ऐसे ही वीडियोज के लिए आप अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को भी जरूर लाइक शेयर कीजिए। Thank you.